अस्सलाम वालेकुम। ब्राइट स्पार्क CSS अकेडमी के YouTube channel Speakwithknowledge पर आपको खुश आमदीद। आज का जो लेक्चर है general science And Ability का, ये सेट एट के ऊपर है। पीछे हमने प्रीवियस सेट सेवन जो है उनको देखा, उनमें डिफरेंट क्वेश्चंस को देखा, डिफरेंट डायमेंशंस में देखा और एक टाइप के जो क्वेश्चंस थे उनको हमने अंडर हेडिंग जो है वो रखा और उनको देखा टॉपिक वाइज। 1994 टू 2015 के जो प्रीवियस पेपर्स के CSS के जीएसए के पेपर क्वेश्चंस थे उनको देखा। आज के लेक्चर में यानी कि सेट एट में भी टू टॉपिक्स को हम देखेंगे, eco system के ऊपर 14 क्वेश्चंस और Oceans के ऊपर 5 क्वेश्चंस को देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है डीकम्पोजर्स की एग्जांपल्स के बारे में आपने बताना है eco system के अंदर। तो वो बहुत सिंपल आपके पास फंजाई एंड बैक्टीरिया आ जाते हैं। फंजाई एंड बैक्टीरिया करते क्या है, डीकम्पोजिशन करते हैं। और वो डीकम्पोजिशन क्या होती है, ऑर्गेनिक मैटर जितना भी होता है उसको इनऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है। सिंपल वर्ड्स में आप ये भी कह सकते हैं कि जितना भी ऑर्गेनिक मैटर होता है उसको इस फॉर्म में ले आते हैं ये फंजाई एंड बैक्टीरिया या फिर डीकम्पोजर्स आपके, कि वो सॉइल का पार्ट इजीली बन जाता है और उस सॉइल से फिर वो जो आपके प्लांट्स हैं वो उनको इजीली उनका इंटेक कर लेते हैं। तो डीकम्पोजिशन का ये जो प्रोसेस है इसमें आपको मैंने बता दिया होता क्या है, और ये जो प्राइमरी डीकम्पोजर्स हैं वो क्या हैं आपके पास, फंजाई एंड बैक्टीरिया। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि प्राइमरी कंज्यूमर्स जो हैं उनका दूसरा नाम क्या है, तो वो आपको पता होना चाहिए, वो हर्बीवोर्स हैं। अब ये जो कंज्यूमर्स हैं इनके डिफरेंट टाइप्स हैं, लाइक ये प्राइमरी हैं, सेकेंडरी हैं एंड टर्शरी हैं। जो प्राइमरी हैं उनको हर्बीवोर्स बोला जाता है, सेकेंडरी और टर्शरी को क्या बोला जाता है वो भी हम आगे देखेंगे, ठीक है। और ये हर्बीवोर्स होते क्या हैं, क्या करते हैं, हर्बी का जो वर्ड है यही आपको सेंस दे रहा है कि इन्होंने हर्ब्स के ऊपर, आपके ग्रास के ऊपर, आपके प्लांट्स के ऊपर फीड करना है। That is why इनका जो नेम है वो हर्बीवोर्स है। और दूसरा जो नाम है प्राइमरी कंज्यूमर भी है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है eco system के ऊपर है वो भी, और इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि अल्टीमेटली सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, ठीक है, किसी भी नेचुरल eco system के अंदर। अब ये जो अल्टीमेटली सोर्स ऑफ एनर्जी का इन्होंने जिक्र इधर किया है, इधर आप अगर लगा दें कि मेन सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, ठीक है, most important source of energy क्या है किसी भी eco system का, तो तब भी इसका आंसर यही होना था, लाइट, ठीक है। लाइट कह लें, यूवी लाइट कह लें, सनलाइट कह लें, सन रेज कह लें, कुछ भी कह लें, अप टू you.
आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इकोसिस्टम के ऊपर जो है, इधर पूछा है आपसे उसकी फंक्शनिंग के बारे में कि कोई भी आपका इकोसिस्टम है, चाहे वो कोई आर्टिफिशियल है या नेचुरल इकोसिस्टम है, उसके जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो क्या हैं या फिर उसकी जो फंक्शनिंग है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है। तो वो आपने बताना है बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं वो। बायोटिक मीन्स जितनी भी आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जितनी भी आपके लिविंग थिंग्स हैं इकोसिस्टम के अंदर, वो सारी की सारी बायोटिक कंपोनेंट्स हैं। और एबायोटिक फैक्टर्स वो हैं या एबायोटिक कंपोनेंट्स वो हैं जो कि नॉन लिविंग हैं, लाइक योर वाटर, लाइट और उसके अलावा एयर, ये जितने भी हैं ये एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो इकोसिस्टम की डेफिनेशन के ऊपर है। ये इसको तो आपने सबसे पहले याद करना है। क्या है इकोसिस्टम? कि कोई भी आपका नेचुरल इन्वायरमेंट है, उसका इंट्रैक्शन आपकी जब कम्युनिटी के साथ होता है, that is known as ecosystem. ठीक है, यानी कि जो आपके एबायोटिक एंड बायोटिक फैक्टर्स हैं वो एक जगह पर इकट्ठे होकर एक दूसरे को इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ये आपकी डेफिनेशन है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बायोटिक कंपोनेंट्स इंक्लूड्स। अभी पीछे मैंने आपको बताया ए बायोटिक कंपोनेंट्स कौन से होते हैं। आपकी एयर थी, लाइट थी, वाटर था, ठीक है, सॉइल वगैरह। अभी जो बायोटिक है ये कौन से हैं? ये आपके प्रोड्यूसर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं एंड डीकम्पोजर्स हैं। कंज्यूमर्स क्या होते हैं, पीछे आपने देखा थ्री टाइप्स के होते हैं, primary, secondary and tertiary. Decomposers fungi and bacteria, वो मैं आपको बता चुकी हूँ। अभी ये प्रोड्यूसर्स हैं ये भी आपको मैं बता दूंगी, लेकिन आपके पास इधर जो डेफिनेशन थी बायोटिक कंपोनेंट्स की वो यही थी कि these include producers, consumers and decomposers. Seventh one जो क्वेश्चन है, अभी ये देखिए कंज्यूमर्स के ऊपर ही है और एग्जैक्ट डेफिनेशन है इधर आपके पास, टाइप्स की बात नहीं की जा रही, आपसे एग्जांपल्स नहीं पूछी जा रही, किसको बोला जाता है कंज्यूमर्स वो आपने बताना है। तो कंज्यूमर्स जो है ये आपको इसका जो वर्ड है यही बता रहा है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स, कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या हायर ऑर्गेनिजम्स जो कि कुछ कंज्यूम करते हैं, फूड को कंज्यूम करते हैं। अब वो खुद दूसरे ऑर्गेनिजम्स को कंज्यूम करते हैं, प्लांट्स को कंज्यूम करते हैं या फिर किसी भी आ, आपके फूड कंटेंट को कंज्यूम करते हैं, तो वो कंज्यूमर्स होंगे। तो आपके पास इधर डेफिनेशन भी यही चीज़ पूछी है कि ऐसे एनिमल्स या प्लांट्स जो कि फूड का इंटेक करने के लिए दूसरे एनिमल्स या प्लांट्स के ऊपर फीड करते हैं उनको हम कंज्यूमर्स कहते हैं।
आगे चलते हैं। यस, कंज्यूमर्स में ओमनीवोर्स के ऊपर क्वेश्चन आ गया है। ये टाइप है कंज्यूमर की, और ये ओमनीवोर्स किसको बोला जाता है? ऐसे एनिमल्स को जो कि प्लांट्स के ऊपर ईट करते हैं, ठीक है, और उसके अलावा साथ के साथ ही वो आपके एनिमल्स को भी ईट करते हैं, ठीक है। एक होते हैं कार्निवोर्स। कार्निवोर्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोला जाता है जो कि एनिमल्स को के ऊपर फीड करते हैं। ओमनी ऐसे होते हैं जो कि प्लांट्स को एज वेल एज आपके जो एनिमल्स हैं उनको भी खा जाते हैं। आ, जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उसकी आप एग्जांपल इधर ले सकते हैं। This is a very good example. ये जो इधर आपको डायग्राम दिखाई जा रही है, सेंटर में आपके पास क्या है, ओमनीवोर्स हैं। और ओमनीवोर्स क्या हैं, ये इन्होंने प्लांट्स को भी ईट करना है और आपके एनिमल्स को भी। लेफ्ट में जो है ये हर्बीवोर्स हैं, आपको नज़र आ रही हैं डायग्राम में, ये सारे के सारे ग्रास ईटिंग एनिमल्स हैं। और उसके अलावा जो राइट में आपको ये नज़र आ रहा है आ रहा है ओवल, इसमें क्या है कि इन्होंने आपके एनिमल्स के ऊपर ईट करना है। ये तीनों इधर डेफिनेशन वाइज और एग्जांपल वाइज आपको ये चीज़ इधर दिखाई जा रही है, इनको आप नोट कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ सकता है एग्जामिनर के जो पोलर बियर है वो क्या है। आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन के हायर एनिमल्स हैं लाइक ह्यूमन बीइंग्स वो क्या हैं। आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि आपकी जो काउ है आपके eco system में वो क्या है, ठीक है। तो वो फिर आपने बताना है वो कार्निवोर्स है, ओमनीवोर्स है या फिर हर्बीवोर्स है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। जी, आपसे पूछा जा रहा है इधर कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि एसोसिएशन बनाकर रहते हैं अपने इन्वायरमेंट में किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ, उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो वो आपने बताना है म्यूचुअलिज्म इसको बोला जाता है, ठीक है। यानी कि आपको अगर इधर मैं एग्जांपल देना चाहूँ तो आप इसकी एग्जांपल इस तरीके से ले सकते हैं। एक आपका गार्डन है, उसमें ट्रीज़ हैं कुछ, उधर अगर कुछ आकर माइग्रेट कर जाते हैं कुछ पैरट्स वगैरह, तो वो क्या करेंगे, वो अपने नेस्ट वगैरह बना लेंगे आपके ट्रीज़ के ऊपर। और पैरट्स जो हैं वो ग्रीन कलर में हैं, और आपको पता है कि जो पैरट्स हैं आपके जो बर्ड्स हैं वो इंसेक्ट्स वगैरह जो हैं उनको खा लेते हैं ग्रेन्स के अलावा। आपके जो ट्रीज़ हैं उनमें मौजूद जितने भी इंसेक्ट्स वगैरह हैं वो क्या करेंगे, उनको खा लेंगे। इन रिज़ल्ट क्या होगा कि आपका जो प्लांट है उसको उससे बेनिफिट होगा, हार्मफुल इंसेक्ट्स जो है वो उसके ऊपर से ख़त्म होते जाएंगे।
अभी ये तो बेनिफिट हुआ पैरट का आपके ट्री के ऊपर। अब ट्री को क्या बेनिफिट है? ट्री को बेनिफिट जैसे कि मैंने आपको बताया कि पैरट का कलर ग्रीन है, तो प्रीडेशन का जो प्रोसेस है वो ग्रीन कलर उसको अवॉइड करता है, ठीक है। अगर किसी एनिमल का, किसी प्लांट का कलर उसके इन्वायरमेंट के साथ लिंक कर रहा होता है, मैच कर रहा होता है, तो उसके सर्वाइवल चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। आपकी जो शूट्स हैं, आपके जो लीव्स हैं, उनका कलर ग्रीन है, पैरट का भी कलर ग्रीन है, तो जो प्रीडेटर होगा, आपकी जो हंटिंग ऑर्गेनिजम्स होंगे वो क्या करेंगे, उसको प्रिवेंट करेंगे, उसको इजीली फाइंड आउट नहीं कर सकेंगे। तो ये पूरे का पूरा जो प्रोसेस है ये म्यूचुअलिज्म है, यानी कि एक ऑर्गेनिज्म ने दूसरे को और दूसरे ने पहले वाले को कुछ बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड किया है। इस तरीके से वो खुद को एसोसिएट कर कर रख रहे हैं। अभी ये भी जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर नाइन से मिलता जुलता है और इसमें क्या है कि एसोसिएशन ही वही है, लेकिन इसमें जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो क्या कहलाए जाते हैं ये आपने बताना है। तो इन ऑर्गेनिजम्स को सिम्बायोन्ट्स बोला जाता है, ठीक है, जो कि आपके इन्वायरमेंट में ऐसे रहें कि उनका जो हैबिटेट है या फिर उनका जो सबस्ट्रेट है या फिर उनका एसोसिएटिंग ऑर्गेनिज्म है उसको वो कुछ बेनिफिट्स प्रोवाइड करें और इन रिज़ल्ट वो भी उनको कुछ प्रोवाइड करें, तो उसको आप एसोसिएशन बोलते हैं, बेनिफिशियल म्यूचुअलिज्म बोलते हैं, और जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको सिम्बायोन्ट्स बोला जाता है। आगे चलते हैं, पीछे हमने बात की म्यूचुअलिज्म की। नेक्स्ट आपकी जो टर्म है ये भी उसी से मिलती जुलती है, इसका नाम है पैरासाइटिज्म। पैरासाइटिज्म में क्या होता है, पैरासाइटिज्म की आपको डेफिनेशन इधर प्रोवाइड की गई है, आपने उसके लिए वर्ड इस्तेमाल करना है और वो आपको इधर गिवन है। अब ये होता क्या है, इसमें क्या होता है कि आपके जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी आपस में एसोसिएशन बन जाती है, लेकिन एक जो है ऑर्गेनिज्म वो दूसरे को हार्म करता है, फूड का इंटेक करता है उससे, और वो क्या करता है, उसको डेंजर करता है, ठीक है, इंडेंजर्ड फॉर्म में ले आता है। अगर आपके ट्री की बात की जाए तो ट्री के ऊपर अगर कोई आकर दूसरे प्लांट्स उसकी बाग के ऊपर लग जाते हैं तो वो क्या करते हैं, फूड के लिए इंटेक करते हैं। उसकी रूट्स जो हैं वो स्मॉल एपीफाइट्स की या आपके दूसरे प्लांट्स की, वो उसकी रूट, उसकी शूट के अंदर से, उसके बाग के अंदर से जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका इंटेक कर लेते हैं, उनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और जो ख़ुद प्लांट होता है या फिर ट्री होता है उसके पास फूड कॉम्पिटेंसी वाली सिचुएशन आ जाती है। इसके अलावा कोई भी आपके पास बैक्टीरिया है, जब वायरसेस हैं या कोई भी पैरासाइट है, वो आपकी बॉडी में जब इन्वेड करता है, एंकर होता है, तो वो क्या करता है, आपकी फूड को एब्जॉर्ब करता है और आपको हार्म करता है। हायर एनिमल्स की भी आप इधर बात कर सकते हैं।
आगे चलते हैं, प्रीडेटर की इधर आपको डेफिनेशन प्रोवाइडेड है। तो प्रीडेटर बोलते किसको हैं? प्रीडेटर बोलते हैं ऐसे एनिमल्स को जो कि कैप्चर करते हैं अपनी food by killing other organisms. ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि दूसरे एनिमल्स को या दूसरे ऑर्गेनिजम्स को ख़त्म करके उनसे अपनी जो फूड है वो लेते हैं, उनको हम प्रीडेटर्स बोलते हैं। ये eco system के हवाले से जितनी भी डेफिनेशंस हैं ये वही आपको इधर बताई जा रही हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनके ऊपर आप देखेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं। यस, पीछे हमने पैरासाइटिज्म की बात की, म्यूचुअलिज्म की बात की, उसके ही रिलेटेड एक और इधर डेफिनेशन आई है, कोमेंसलिज्म। कोमेंसलिज्म में क्या होता है? कोमेंसलिज्म के जो पहले इधर वर्ड के कुछ लेटर्स हैं, इसमें आपको इसका जो कंसेप्ट है वो मिल जाएगा। और वो कंसेप्ट है क्या कि इसमें एसोसिएशन तो बनती है ऑर्गेनिजम्स की आपस में, लेकिन एक बेनिफिट देता है दूसरे को और दूसरा जो है इन रिजल्ट उसको कोई बेनिफिट नहीं देता। ठीक है, इधर आपको कोमेंसलिज्म की कुछ एग्जांपल्स भी दिखाई जा रही हैं। लाइक like आपकी जो सेंटर में नज़र आ रही है डायग्राम एपीफाइट्स के ऊपर, जहाँ पर बाग के ऊपर कुछ प्लांट्स हैं छोटे छोटे जो ग्रो कर रहे हैं, उन्होंने क्या करना है, ट्री का जो है वो ले लेना है क्या, न्यूट्रिशनल कंटेंट। उसके कंपैरिजन में आपके पास जो राइट में डायग्राम है ये भी कोमेंसलिज्म है, बर्ड है, बट उसका कलर ग्रीन नहीं है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। वो क्या कर रहा है, उसने अपना नेस्ट बनाया है और उसने प्रोवाइड किया है प्रोटेक्शन खुद को by making its nest on the tree और ऑन योर प्लांट्स। और उसके अलावा ये जो ग्रेजिंग एनिमल्स हैं ये भी आपको इधर नज़र आ रहे हैं। ये डेफिनेशन वगैरह जो हैं ये आप देख सकते हैं इधर से। आगे चलते हैं, कंज्यूमर्स के ऊपर क्वेश्चन है। यस, कंज्यूमर्स के ऊपर अगेन आया है, जैसा कि मैंने आपको बताया। अभी देखें ये जो क्वेश्चन है, ये जैसा कि मैंने पीछे जिक्र किया कि आपको कोई एनिमल प्रोवाइड किया जा सकता है, कोई ऑर्गेनिज्म प्रोवाइड किया जा सकता है और पूछा जा सकता है कि इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको क्या कहेंगे। ठीक है, तो ह्यूमन की इधर बात की जा रही है। ह्यूमन क्या है? ह्यूमन बीइंग्स कंज्यूमर्स हैं और कौन सी टाइप के हैं? ये टर्शरी कंज्यूमर्स हैं, यानी कि ये प्लांट्स को भी ईट करते हैं और एनिमल्स को भी।
आगे चलते हैं। आपका जो टॉपिक था eco system और उसके ऊपर फिफ्टीन क्वेश्चन वो कंप्लीटेड हैं। आगे नेक्स्ट टॉपिक है आपका Oceans के ऊपर, और Oceans में जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यस ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको Oceans का कहीं भी जिक्र हो तो ये क्वेश्चन ना पूछा जाए तो ये मतलब इग्नोरेबल क्वेश्चन नहीं है ये। और ये है क्या कि आपका जो अर्थ क्रस्ट है उसके ऊपर ओशन कितना कवर करते हैं आपकी सरफेस का, वो है सेवेंटी परसेंट। ठीक है, आपको पता है ना कि जो आपका अर्थ क्रस्ट है उसके ऊपर टू टाइप्स के क्रस्ट हैं। ठीक है, एक है ओशनिक क्रस्ट और एक है आपका टेरिटोरियल क्रस्ट। जो ओशनिक क्रस्ट है वो कितना है, वो सेवेंटी परसेंट है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो है ये भी काफ़ी ट्रिकी है, ocean currents are caused by dash. Ji, ocean currents का मतलब होता है कि जितने भी आपके throughout the world oceans हैं सेवन, उनमें मूवमेंट हो वाटर की और एक वाटर जो है वो दूसरे ओशन में ट्रांसफ़र हो जाए, और ये ऐसा कब होता है, आपकी परमानेंट विंड्स की वजह से होता है। और इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, ओशनिक करंट्स। ठीक है, जब बहुत ज़्यादा किसी भी इलाके में इंटेंसिव विंड्स चलती हैं तो क्या होता है, आपके ओशन करंट्स कॉज होते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी ओशन के ऊपर है, tides in ocean are caused by dash. Ji, tides in ocean are caused by dash, इसका मतलब क्या है कि जो लहरें उठती हैं आपकी समंदर में वो किसकी वजह से होती हैं। ठीक है, आपने ये टर्म सुनी होगी कि जो चांद है वो ज़मीन को अपनी तरफ खींचता है। ठीक है, उर्दू में ये आपने टर्म सुनी होगी। वो बेसिकली क्या होता है, वो आपकी टाइड्स होती हैं, और वो किस वजह से होती हैं, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वजह से, अट्रैक्शन की वजह से, और सन एंड मूव की, मून की जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसकी वजह से वो होती हैं। तो आपके आंसर के अकॉर्डिंग था gravitational attraction of the sun and moon. ठीक है, इनके दरमियान अट्रैक्टिव फोर्सेस पाई जाती हैं। जब आपका फुल मून होता है तो आपकी जो Oceans हैं उनका वाटर अप वेलिंग की तरफ जाता है। ये जो अप वेलिंग होती है, आपका टाइड्स वगैरह प्रोड्यूस होती हैं, इनकी वजह से क्या होता है, आपके जो वेदर्स हैं, आपका जो क्लाइमेट है उसके अंदर भी सडन चेंज आ सकता है। आपके जो न्यूट्रिएंट्स हैं आपके ओशन में वो भी क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाते हैं। फैथोमीटर के ऊपर क्वेश्चन है कि ये क्या किया जाता है इसके साथ, और इसको आप इस्तेमाल करते हैं ओशनिक डेप्थ्स को मेज़र करने के लिए, ठीक है। एक चीज़ आपने याद रखनी है, एक क्वेश्चन होता है आपके पास पेरिस्कोप के ऊपर और एक आता है आपके फैटोमीटर के इंस्ट्रूमेंट के ऊपर। तो जो फैटोमीटर है ये आपके ओशनिक डेप्थ्स को फाइंड करने के लिए, मेज़र करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वाइल जो आपका पेरिस्कोप है उसको हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं, ये आगे नेक्स्ट आपका क्वेश्चन भी है। उसको हम सबमरीन का जो बॉटम है, यानी कि आपका ओशन है, आपका वाटर है, कोई भी वाटर बॉडी है, उसका जो बॉटम है उसका क्लियर व्यू देखने के लिए हम पेरिस्कोप को इस्तेमाल करते हैं। 90 के एंगल के ऊपर इसको हमने सेट किया होता है। इधर आप डायग्राम में इसका जो अपरेटस है वो देख सकते हैं। इसमें पेरिस्कोप जो है उसको अपराइटली आपकी वाटर बॉडी के अंदर लगाया जाता है और जो उसका ऑब्जर्विंग पॉइंट होता है वहाँ पर आपका प्लेन मिरर लगा होता है और जो फोकल पॉइंट होता है प्लेन मिरर का एट दी अपराइट पोजीशन वहाँ पर 45 डिग्री का जो एंगल है या फिर 90 का एंगल भी आप इसको कह सकते हैं वो आ, किया होता है। उससे क्या होता है कि आपकी जो मूवमेंट होती है वाटर की with in your submarine level, तो वो क्या है इजीली ऑब्जर्व की जा सकती है। आपके जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको भी आप इस तरीके से देख सकते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, जू प्लैंक्टन्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जितने भी आ जाते हैं वो सारे के सारे इसके थ्रू जो हैं वो देखे जाते हैं। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। होप सो आपको समझ लग गई होगी। ओशन के ऊपर जो कुछ क्वेश्चंस थे और eco system के ऊपर कुछ क्वेश्चंस थे बहुत इंपॉर्टेंट थे, इनको आपने देख लेना है। ब्राइट स्पार्क CSS अकेडमी के यूट्यूब को चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि न्यू आने वाली जितनी भी नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।